साहित्य जगत राश्ट्रिय शैक्षिक अनुसंधान और प्रिशिक्षन परिशत के केंद्रिय शैक्षिक प्राध्योगी की संस्थान दोरा प्रस्थु थे कक्षा बारा के लिए विश्वनात्र पाठी दोरा लिखित एच्छिक हिंदी की पाठ्य पुस्तक हिंदी साहित्य का इतिहास सामानने परिशे में संकलित पाठों पर आधारित शंकला साहित्य जगत इस शंकला के अंतरगत सुनिये कारिक्रम आधुनिक काल के अंतरगत कविता चायाबाद इस युक की काविधारा की प्रधान प्रवरिक्ति को चायाबाद की संगया दी जाती है हिंदी कविता के क्षेत्र में चायाबाद का उलेख 1922 के आसपास मिलने लगता है शुकल जी इसे रविंदरनात ठाकुर की कविताओं के प्रभाव से आया हुआ मान कर इसका संबंध इसाई संतों के फैंटेस माटा यानी चायाबास शब्द से जोडते थे उन्होंने चायाबाद को चित्र भाशा शैली भी कहा नंद दुलारे वाशपई ने इसका संबंध युग बोध से जोडते हुए भी इसे व्यक्त सौंदर्य में आध्यात्मिक चाया का भावान कहा डॉक्टर नगेंदर ने चायाबाद को इस्थूल के विरुद्ध सोक्ष्म का विद्रोह माना डॉक्टर नामवर सिंग ने अपनी पुस्तक चायावाद में दिखाया कि चायावाद कई कावे प्रवरिक्तियों का सामुहिक नाम है और वह उस राष्ट्री जागन की काव्यात्मक अविव्यक्ति है जो एक ओर पुरानी रूडियों से मुक्ति पाना चाहता था और दूसरी ओर विदेशी पराधीनता से चायावाद सामराज्यवाद विरुद्धी मानावतावादी कावे धारा है वह व्यक्ति के सुक दुख का उदात्ती करण कर देता है प्रसाद ने आंसु के उत्रार्ध में आंसु की घनिभूत पीडा को दुख दावा से दग्ध विश्व की पीडा से चोड़ कर इस जग के विरिंदावन बन जाने की कामना की उनकी कामायनी शक्तिशाली और विजई बनने का अहवान करती है शक्तिशाली हो विजई बनो विश्व में गूंज रहा जैगान निराला ने शिवाजी का पत्र में मुगल शासन को सामराज्यवादी कहा राम की शक्ति पूजा में अन्याय जिधर है उधर शक्ति लिखकर अन्याय और शक्तिशाली ब्रिटीश सामराज्यवाद से निपटने के लिए केवल धर्म, न्याय और विवेक को अपरियाप्त बताती हुए शक्ति की आराधना का प्रस्ताव किया चायावाद व्यट्ति के मानस को उड़ने के लिए कलपना का अनंत आकाश देता था वह दीन तलित के दुख से व्यथित भी होता था उसने अपने परिवेश, देश की प्रकर्ति, नदी, पर्वत, खेत, खलिहान, इतिहास, पुरान, सबको नई दृष्ट से देखा उन सबकी नई पहचान बनाई उसने प्रकर्ति की भांती नारी को भी कलपना से निर्मित किया और यथार्थ की दृष्ट से भी कुल मिलाकर इस युक का साहित्य यथार्थ की विशम भूमी पर भावी भारत को रचने के स्वपन का साहित्य है इसमें शक्ति एवं मंगल की भावना है चायावाद के प्रमुख कवियों प्रसाद, निराला, पंत और महादेवी वर्मा का संचिप्त परचे इस प्रकार है जैशंकर प्रसाद 1889 से 1937 इस्वी प्रसाद जी का जन काशी के प्रतिष्ठित व्यापारी परिवार में हुआ इन्होंने प्रारंभिक काव्यरचना ब्रज भाशा में की ये मूलतह आनंद के कवी है अपने मन के गहरे विशाद को इन्होंने आसु में लोकमंगल की भावना से जोड़ा है जैशंकर प्रसाद तीस कचोट और जगत की नश्वर्ता के कवी हैं कभी कभी उनमें सूफी कवियों जैसी उतकट वेदना का भाव पाया जाता है वे एक दार्शनी कवी हैं उन्होंने अपने इतिहास और दर्शन के ग्यान को कामाईनी में प्रबंध योजना से समन्वित करके अभिव्यक्त किया है कामाईनी मानव के बाह्य और आंतरिक विकास का कथा काव्य है जो अंत में शैव आनंद वादी दर्शन में समाधान ढूंडता है यद्यपी इस विशद कृती पर अनेक आधुनिक विचारों का प्रभाव है इनकी प्रसिद काव्यकृतियां है कानन कुसुम, प्रेम पथिक, महराणा का महत्व, चित्राधार, आसु, जर्ना, लहर और कामाईनी सूर्यकान तित्रिपाठी दिराला 1899 से 1961 इस्वी निराला का जन्म महिशादल राज्य यानि बंगाल में हुआ उनका गाउं गड़कोला उन्नाव जिले के अंतरगत पड़ता है निराला ओज और दात्य एवं विद्रोह के कवी हैं उन पर वेदांत और रामकृष्न परमहंस तथा विवेकानन्द के दर्शन का प्रभाव रहा है इसलिए उनकी कविताओं में रहस्यवाद भी मिलता है निराला अकूंट श्रेंगार तथा त्रिप्ति के कवी हैं वे सुख दुख दोनों को भरपूर देखकर उससे उपर उठकर चित्रन करने की च्षमता रखते हैं उनकी कविताओं में बौधिकता का भरपूर दबाव है अपने युक का विशम यथार्थ और उससे उबरने की साधना उनकी तीन प्रबंदात्मक दिर्ग कविताओं तुलसिदास, सरोज स्मृति और राम की शक्ति पूजा में प्रकट हुई है सरोज स्पृति उनकी कण्या सरोज की मृत्यु पर लिखी गई कविता है अपनी कण्या के बच्पन और किशोरावस्था का ऐसा अकुंठ और सैयमित वरणन अन्यत्र दुरलब है निराला हिंदी में मुक्त चंद के लिए प्रसिद्ध हैं वे स्थितियों के संचलेश से कम से कम शब्दों द्वारा अधिक से अधिक भाव प्रकट करते हैं नाद योजना का उनकी काव्यात्मक्ता में विशिष्ट स्थान है निराला में प्रारंभ से ही चायावाद के साथ साथ सरल और बोलचाल की भाशा में जीवन के विशम यथार्त को अभिव्यक्त करने की प्रवृत्ति रही है यह महत्व निराला को ही प्राप्त है कि नई हिंदी कविता की सभी प्रवृत्तियों के कवी अपना संबंध निराला से जोडने में गौरव का अनुभव करते हैं उनकी प्रसिद्ध का विकृतियां है अनामिका, परिमल, गीतिका, अपरा, कुकुर्मुत्ता, अनिमा, बेला, नईपत्ते, आधि सुमित्रा नंदन पन्त, 1900 से 1977 इस्वी पन्त जी का जन्म उत्तरांचल के अल्मोडा जिले के कौसानी नामक मनोरम स्थान पर हुआ उनकी कविता में प्रकृति को विशेश महत्व प्राप्त है पन्त प्रधान तह समवेदन शील इंद्रिय बोध के कवि है चायावादी कवियों में सबसे सहज अतह ततकाल स्वीकार्य तथा लोगप्रिय होने वाले कवि पन्त थे उनकी कविता ने चायावाद को पतिष्ठित करने में महत्वपूर्ण भूमी का अदा की उनकी काव्यचेतना ने कई मनजिलें तै की हैं युगबोध के अनुसार अपनी काव्यभूमी का विस्तार करते रहना पंत की काव्यचेतना की विशेष्टा है प्रारंभ में वे प्रकृती सौंदर्य से अभिभूत थे फिर मानव सौंदर्य से मानव सौंदर्य ने उन्हें समाजवाद की ओर आकृष्ट किया समाजवाद से वे अर्विंद दर्शन की ओर प्रवृत हुए वे मानववादिक कवी थे जो मानव इतिहास के नित्य विकास में विश्वास करते थे वे अतिवादिता एवं संकीर्णता के घोर विरोधी रहे उनका अंतिम काव्य लोकायतन है जो उनके परिपक्व चिंतन को समेट देता है उनकी प्रमुख काव्यकृतियां है उच्छवास, पल्लव, वीना, ग्रन्ति, गुन्जन, युगांत, युगवानी, ग्राम्या, स्वर्ण धूली और स्वर्ण किर्ण महादेवी वर्मा, 1907 से 1987 इस्वी महादेवी जी का जन फरुखाबाद उत्तर प्रदेश में हुआ महादेवी वर्मा की कविताओं में करुणा की भावना प्रधान है उन पर बौध दर्शन का भी प्रभाव है आतुर्ता, प्रतीक्षा, समर्पन, जिग्यासा उनकी कविताओं की प्रमुख भावनाएं है उनमें नारी सुलब सतर्क संकोच भी है जिससे उनकी कविताओं की दोहरी व्याख्या होती है कभी उन्हें श्रिंगारी समझा जाता है, कभी रहस्यवादी वस्तुतहा महादेवी की कविताओं भारतीय नारी की मानसिक्ता की उपज है उनकी कविताओं की करुणा का संबंध लोक में व्याप्त और उनके निजी दुख से है उस दुख के दूर होने की उनमें प्रबल आकांक्षा है मैं नीर भरी दुख की बदली, उनकी प्रतिनिधी पंक्ती कही जाती है किन्तु उनी की एक प्रसिद्ध पंक्ती है रात के उर में दिवस की चाह का शर हो दीपक और बादल उनके प्रिय प्रतीक है गीत रचना में उन्हें विशेश सफलता मिली है उनकी प्रसिद्ध काव्य रचनाएं हैं नीहार, नीरजा, सांध्यगीत, यामा और दीपशिखा चायावादी पद्धती पर कविता करने वालू में जानकी वल्लब शास्त्री, रामकुमार वर्मा आदी अन्यकवी उलेखनिय है आधुनिक काल के अंतरगत, कविता चायावाद साहित्य जगत के अंतरगत, अभियाव सुनरहिती ये कारिक्रम विशे संयोजन डौक्टर संध्या सिंग, डौक्टर चंद्रा सदायत एवं लाल चंद राम, आलेख विश्वनात्रिपाठी, वाचनस्वर के चंदन और सुनिता चोहान, कार्यकारी नर्मान प्रभुदयाल खट्टर, ध्वन्यंकन सतीश लाडे और दीपक पांडे, तथ नर्मान एवं प्रसुती, दावुदयाल चत्रुवेदी,